आज के क्लास में हम लोग जो चैप्टर को पढ़ने वाले हैं और समझने वाले हैं वो चैप्टर है class 3 का jcert book English का एक चैप्टर है जिसका नाम है आवर कंट्री यानी हमारा देश। तो चलिए इस चैप्टर को पढ़ते हैं, समझते हैं कि हमारे देश के बारे में इसमें क्या-क्या बात जानकारियाँ दी गई है, क्या-क्या बातें कही गई है। तो आप भी साथ ही साथ देखते जाएं और चैप्टर पढ़ते भी जाएं तो आप भी समझ में आ जाएगा कि किस वर्ड का क्या मीनिंग होता है, आपको पढ़ने भी आ जाएगा और चैप्टर समझ में भी आ जाएगा। तो चलिए आज का क्लास शुरू कर रहे हैं। Today is a twenty six January, आज छब्बीस जनवरी है। This is, this day is celebrated as Republic Day. इस दिन को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, यानी छब्बीस जनवरी को हम लोग क्या है, गणतंत्र दिवस के रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। Different cultural programs are being presented by the student of government middle school Gajwa. यानी डिफरेंट का मतलब होता है विभिन्न, यानी अलग-अलग। कल्चरल प्रोग्राम का मतलब होता है सांस्कृतिक कार्यक्रम। प्रेजेंटेड का मतलब होता है प्रस्तुत किया जाना। और स्टूडेंट का मतलब होता है छात्र। और गवर्नमेंट मिडिल स्कूल गजवा का, गजवा जगह का नाम है, गजवा का सरकारी मध्य विद्यालय के छात्रों के द्वारा विभिन्न सांस्कृतिक प्रोग्राम यानी सांस्कृतिक कार्यक्रम को प्रस्तुत किया जा रहा है। The student of class 3 are speaking about the national symbols, यानी class 3 के जो छात्र हैं, जो बच्चे हैं, वे भारत के राष्ट्रीय चिन्हों के बारे में बोल रहे हैं। The parents of all the children are present there, यानी वहाँ बच्चों के मात, सभी मात, सभी बच्चों के माता-पिता वहाँ उपस्थित हैं। Miss S Rudra, Miss S Rudra the class teacher of class 3 comes on the stage. इसका मतलब हुआ कि मिस एस रुद्रा जो एक टीचर का नाम है, वो क्लास टीचर है class 3 की, वो स्टेज पे आती है, कम्स ऑन the stage यानी स्टेज पे आती है। There is a large map of India hanging at the back. यहाँ एक बड़ा सा भारत का मैप यानी मानचित्र पीछे में टंगा हुआ है। हैंगिंग का मतलब टंगा हुआ है या लटका हुआ है। Miss Rudra calls the student one by one. Miss Rudra जो है, जो शिक्षिका है, वो एक एक करके सभी छात्रों को बुलाती है। Sangeeta Rani speaks about the national flag. Sangeeta Rani जो है वो भारतीय झंडा यानी राष्ट्रीय ध्वज को बोलते हैं, राष्ट्रीय ध्वज के बारे में बता रही है। क्या बता रही है देखते हैं। तिरंगा is our national flag, यानी तिरंगा जो है हमारा राष्ट्रीय झंडा है। It has three colours, इसके तीन रंग हैं, saffron, white and green. Saffron का मतलब केसरिया, वाइट का मतलब होता है सफ़ेद, एंड ग्रीन, और ग्रीन का मतलब होता है हरा। यानी तिरंगे में तीन झंडे होते, तीन रंग के हो-, होते हैं, केसरिया, सफ़ेद और हरा। It has a blue wheel with 24 spokes in the middle. इसके बीच में 24 तीलियों वाला एक चक्र होता है, नीला चक्र होता है, वो नीले कलर का होता है। Every colour says something to us. हर रंग जो है हमें कुछ बताता है, कुछ कहता है। सेफ्रॉन सेज बी ब्रेव, केसरिया कहता है बहादुर बनो। वाइट सेज बी पीसफुल, और सफ़ेद कहता है शांतिपूर्ण रहो। ग्रीन सेज बी प्रॉस्पेरस, और हरा कहता है समृद्ध बनो। आवर ब्लू व्हील सेज, और हमारा नीला चक्र कहता है move on day and night, कि दिन रात आगे बढ़ो। We should respect our national flag. We should respect, respect मतलब आदर करना, आवर नेशनल फ्लैग, हम अपने राष्ट्रीय झंडा का, हमें, हम लोगों को अपने राष्ट्रीय झंडे का सम्मान आदर करना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं।
Umar Shaheed speaks on national emblem. Umar Shaheed जो है वो राष्ट्रीय प्रतीक के बारे में कहता है। Lion capital of Ashoka at Sarnath is our national emblem.
कि अशोक का स्तंभ चिन्ह जो है, अशोक का जो स्तंभ है जो सारनाथ में स्थित है, वो हमारे देश का राष्ट्रीय चिन्ह है, जिसमें चार सिरों वाला शेर बना हुआ है। ठीक है। ऑन ट्वेंटी सिक्स जनवरी 1950, यानी 26 जनवरी 1950 को it was adopted as the national emblem. 26 जनवरी 1950 को इसे भारतीय प्रतीक यानी राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अपनाया गया था। सत्यमेव जयते इज रिटन देयर, इसमें सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। इट मीन्स, इसका अर्थ होता है truth alone triumph. Truth alone triumph, triumph का मतलब होता है ट्रूथ अलोन ट्रायम्फ का मतलब होता है सत्य की ही जीत होती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Anshul Mehta tells about national animal, birds and flower. Anshul Mehta जो है वो राष्ट्रीय पशु, पक्षी और फूलों के बारे में बताता है। The royal Bengal tiger is our national animal. वो कहता है बंगाल का रॉयल टाइगर जो है वो हमारे देश का राष्ट्रीय पशु है। It symbolize strength and courage. यह स्ट्रेंथ मतलब ताकत का और करेज यानी साहस का सिंबलाइज यानी प्रतीक है। The peacock is our national bird. मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। It symbolize natural beauty. It symbolize natural beauty यानी यह प्राकृतिक सुंदरता का प्रतीक है। It dances when it rains in Sawan and Bhado. सावन और भादो महीने में जब बारिश होती है तब यह नाचता है। The lotus is our national flower. कमल जो है हमारे देश का राष्ट्रीय फूल है। It symbolize spirituality and purity of heart and mind. यह प्रतीक है हमारे हृदय, मस्तिष्क यानी दिमाग के शुद्धता और आध्यात्मिकता का।
आगे देखते हैं। Sukhwinder Singh says about national river and national fruit. Sukhwinder Singh जो है वो हमारे देश का राष्ट्रीय नदी और राष्ट्रीय फल के बारे में बताता है। Our national river is the Ganga, यानी गंगा नदी जो है वो हमारे देश का राष्ट्रीय नदी है। It is the longest river in India, यह भारत का सबसे लंबी नदी है। Mango is the mango is our national fruit, आम हमारा देश का राष्ट्रीय फल है। It gives me idea about the tropical climate of India, ये भारत के ट्रॉपिकल क्लाइमेट यानी जलवायु के बारे में हमें बताता है। It is also the king of fruit, इसके अलावा आम जो है वो फलों का राजा भी है। Sara tells about national tree and national currency, Sara राष्ट्रीय पेड़ और राष्ट्रीय मुद्रा के बारे में बताता है। क्या बताती है देखिए, Banyan tree is our national tree, बरगद का पेड़ हमारा राष्ट्रीय वृक्ष है, राष्ट्रीय पेड़ है। It is a big tree, एक बड़ा पेड़ है। It symbolise immortality, यह प्रतीक है अमरता का। Its root grows into a new plant, इसका जो जड़ है एक नए प्लांट को, नए पौधे को जन्म देती है। Our national currency is rupee, हमारा देश का राष्ट्रीय मुद्रा जो है यानी पैसा जो है वो रुपीस है। इट्स सिंबल इज, इसका प्रतीक ये जो आर तरह का लिखा हुआ है ये इसका प्रतीक होता है। जैसे आप कभी भी रुपये को देखेंगे तो देखेंगे उसका आगे में अब ये सिंबल लिखा रहता है, ये वाला, इसे आप ध्यान से देख लें ना। ठीक, नेक्स्ट में देखते हैं क्या लिखा हुआ। At last John tells about national song and national anthem, और आखिर में जॉन राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान के बारे में बताता है। Vande Mataram is our national song, Vande Mataram हमारा राष्ट्रीय गीत है। It is written by Bankim Chandra Chatterjee, इसे बंकिम चंद्र चटर्जी जी ने लिखा है।
Jana Gana Mana is our national anthem. Jana Gana Mana हमारे देश का राष्ट्रीय गान है। It is written by Rabindranath Tagore. इसे रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया है। After the presentation is over, यानी जब प्रेजेंटेशन प्रस्तुति जब ख़त्म हो जाती है, the teacher thanks all the parents and children. तो शिक्षक जो हैं वो सभी पेरेंट्स का यानी माता पिता का और बच्चों को धन्यवाद देती है। और ये चैप्टर यहाँ ख़त्म हो जाता है। इसके कुछ न्यू वर्ड्स हैं जिसके अर्थ आपको जानने चाहिए। रिपब्लिक डे जिसका मतलब होता है गणतंत्र दिवस, सेफ्रॉन जिसका मतलब होता है केसरिया, पीसफुल का मतलब होता है शांतिपूर्ण, प्रॉस्पेरस का मतलब होता है प्रॉस्पेरस का मतलब होता है समृद्ध, एम्ब्लेम का मतलब होता है प्रतीक या चिन्ह बोल सकते हैं, सिंबल का मतलब होता है प्रतीक। तो इस तरह से ये चैप्टर ख़त्म होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें।